दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल LTS में। केमिकल की कई सारी कंपनियां हैं जो सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड हैं, लाइक ब्लैक रोज़ इंडस्ट्री हो गई या फिर कांची कर्पूरम हो गई, जो कि एक मल्टीबैगर भी रही हैं, उन पे भी वीडियो बना चुका हूँ। एक वैसी कंपनी हमें मिली है, तो कुछ चीज़ें हम देखेंगे कि इसमें क्या ख़राबी है या क्या अच्छाइयाँ हैं। तो पहले हम अच्छाइयाँ देखेंगे, उसके बाद उसमें किस चीज़ की कमी है, क्या वो अवॉइड करके उसमें ख़रीदारी की जा सकती है, उस पर भी चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, और जिसका Demat अकाउंट नहीं है अगर खोलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफ़ी सारे लिंक्स हैं, आपको जिसमें भी खुलवाना हो, ZERODHA में, कोटक में, UPSTOX में, एंजल में आप खुलवा सकते हैं, उनके लिंक्स दिए गए हैं। तो इस कंपनी का नाम है यशो इंडस्ट्रीज़ और global manufacturer and supplier of specialty and fine chemicals. Research and development is our core strength. इनकी अपने आर एन डी सेंटर्स भी हैं। और देखें केमिकल्स में अगर प्रकार जो हैं, अगर जो इनको मेन प्रोडक्ट्स में आते हैं, aroma chemicals, food antioxidants, rubber chemicals, lubricant additives, predispersed rubber chemical and specialty chemicals. तो इस प्रकार के केमिकल का निर्माण करती है, जो कि 57% दुनिया भर में भेजती है और 43% की खपत भारतवर्ष में ही है। अगर इनके कुछ फाइनेंशियल्स देख लें, मान लीजिए जो इनकी बिक्री हुई है क्वार्टर थ्री में बानवे करोड़ तैंतालीस लाख, जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में थी तिहत्तर करोड़ चौंतीस लाख, जो कि बढ़ के आई है छब्बीस प्रतिशत year on year. Operating profit में हालांकि यहाँ पे जो है 15% के आसपास की गिरावट है, और जो शुद्ध मुनाफा निकल के आया है वो 104%, यानी कि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था चार करोड़ तिहत्तर लाख, जो कि बढ़ के हो गया है नौ करोड़। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में यहाँ पे जो है साढ़े पाँच प्रतिशत की जो है गिरावट ईयर ऑन ईयर पे देखी गई है। परंतु यदि हम क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री में देखते हैं तो यहाँ पे जो बिक्री हुई है जो क्वार्टर टू में थी सत्तासी करोड़ चौवन लाख की, जो कि बढ़ के बयानबे करोड़ तैंतालीस लाख हो चुकी है। इसी प्रकार से ऑपरेटिंग प्रॉफिट में अगेन यहाँ पे जो है ग्यारह परसेंट की गिरावट है। और यहाँ पे देखिए ब्याज भी जो पे कर रहे हैं करीब चार करोड़ के आसपास है दिसंबर तक के क्वार्टर में। और जो मुनाफा निकल के आया है क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री में करीब 200% के आसपास का, जो कि तीन करोड़ सोलह लाख था क्वार्टर टू में, बढ़ के हो गया है नौ करोड़ छियालीस लाख। हालांकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में यहाँ पे जो है गिरावट है सवा दो परसेंट के आसपास। अगर हम शेयर होल्डिंग देखते हैं तो 74% से ज़्यादा की होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है, और उसके बाद सिर्फ इसमें खुदरा निवेशक है, छोटे बड़े हर प्रकार के 25.91%। ना तो डी I Is हैं और ना ही एफ I Is हैं। ढाई सौ रुपये के आसपास इसका स्टॉक प्राइस चल रहा है। इसकी जो market कैपिटल है दो सौ बहत्तर करोड़ के आसपास है। बहुत छोटी market कैप की कंपनी है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है 15 का, प्राइस टू बुक रेशियो निकल के आ रहा है 4.29 का, और दस रुपये पर शेयर की इसकी फेस वैल्यू है। डिविडेंड नहीं पे करता है।
और अगर हम डेट देखते हैं, जो कर्जा है इस कंपनी पे 168 करोड़, तो अगर आप देखेंगे market कैपिटल से कंपैरिजन करेंगे तो अभी तो 250 का प्राइस का है, अगर एक डेढ़ महीने पहले देखेंगे तो करीब 150 के आसपास ये मिल रहा था। तो उस समय इसकी market कैपिटल जाहिर सी बात है बहुत कम रही होगी, 200 से नीचे ही रही होगी। अगर हम प्राइस चार्ट देखें तो मान लीजिए हम अगर यहाँ पे देखते हैं अक्टूबर के आसपास तो 150 के आसपास था दिसंबर में, और अभी मार्च में जो है 250 के आसपास हो गया है। तो स्टॉक प्राइस काफ़ी तेज़ी से भागा है, क्वार्टर के अच्छे नंबर्स आए हैं इस वजह से, जैसा कि अभी हमने देखा। अगर हम पाँच वर्षों की सेल्स ग्रोथ देखते हैं तो 11% से ज़्यादा की है। प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं अगर पाँच वर्ष 186% के हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की 24% है, और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की थी, पाँच वर्षों की तो साढ़े चौदह परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। लेकिन जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 2.92 काफ़ी ज़्यादा है, कर्जा इस कंपनी में है। अगर मान लीजिए हम 2017, 18, 19 और 20 में बिक्री देखते हैं तो एक सौ पंचानवे करोड़ 2017 में, 2018 में 250 करोड़ की हो गई, 2019 के फाइनेंशियल ईयर में हो गई 340 करोड़। हालांकि जो है फाइनेंशियल ईयर 2020 में जाहिर सी बात है लॉकडाउन का इस पर भी दुष्प्रभाव पड़ा है, तो सेल्स जो है दो सौ सत्तानवे करोड़ ही हो गई, कम हो गई। लेकिन अभी जो ट्रेलिंग 12 मंथ चल रहा है ये इसमें जो है तीन सौ उनतीस करोड़ का अभी आंकड़ा चल रहा है। उसी प्रकार से एक्सपेंसेस भी इसमें हैं। और नेट प्रॉफिट अगर देखते हैं तो 2017 में निकल के आता था 4 करोड़, जो कि नेक्स्ट ईयर हो गया 8 करोड़, नेक्स्ट ईयर हो गया 12 करोड़, और फाइनेंशियल ईयर 2020 में भी 12 करोड़ रिपोर्ट किया। अभी जो 18 करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा है। यशो इंडस्ट्री भी पीएलआई स्कीम के अंतर्गत आती है। गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया है पीएलआई की स्कीम में कि जिस प्रकार से उनको इंसेंटिव मिलेगा या छूट मिलेगी। दरअसल पीएलआई स्कीम होता क्या है, production linked incentive of PLI scheme is a scheme that aims to give companies incentives on incremental sales over financial year 19-20 from products manufactured in domestic units. The scheme invites foreign companies to set up units in India. However, it also aims to encourage local companies to set up or expand existing manufacturing units and also to generate more employment and cut down the country's reliance on imports from the countries. तो जो गवर्नमेंट की तरफ से अभी बजट में अनाउंस हुआ था पीएलआई स्कीम के तहत कि यहाँ की जो लोकल कंपनियाँ, मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ हैं, खासकर केमिकल के सेक्टर को भी उन्होंने इंक्लूड कर लिया है ताकि उनको इंसेंटिव्स मिले। तो जो लोग नज़र बनाए हुए हैं यशो इंडस्ट्रीज़ में, मान लीजिए कि जो लोग चाहते हैं कि एक तो इसका जो फेयर वैल्यूएशन है वो करीब 150 के आसपास है, उससे ऊपर काफ़ी महंगा स्टॉक है जिस प्रकार से कंपनी है। साथ ही साथ देखते हैं कि क्वार्टर फोर के किस प्रकार के रिजल्ट्स रहेंगे। तो ध्यान देने वाली बातें हैं कि प्रमोटर वाइज चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल का सेक्टर बहुत ही ज़बरदस्त है, प्रोडक्ट्स भी इसके अच्छे हैं, एक्सपोर्ट भी करती है कंपनी मेजरली और इंडिया में भी खपत है। लेकिन एक ही भयानक कमी है जो इस कंपनी पे कर्जा बहुत है। हो सकता है कि अपने एक्सपेंशन के लिए इसने जो है कर्जा ले रखा हो लॉन्ग टर्म के लिए, तो उस हिसाब से चल रहा हो।
लेकिन फिर भी जो है हमें अवॉइड करना चाहिए कर्जे वाली कंपनियों। दूसरी चीज़, इसमें इंस्टीट्यूशंस नहीं है। ये भी कह सकते हैं कि एफ I S D I इसमें क्यों होंगे। एक छोटे मार्केट कैप की कंपनी है, 74% के आसपास जो है प्रमोटर्स के पास है, तो शेयर्स बचे हैं वो सारे रिटेल निवेशक लेके रखे हैं। इंस्टीट्यूशनल्स लाख दो लाख दस लाख के तो माल खरीदते नहीं हैं, हज़ार करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप नहीं पहुंच जाती, तब तक इंस्टीट्यूशनल का ध्यान नहीं जाता। तो इन सारी चीज़ों को सम्मिलित करते हुए ये नतीजे पे हम पहुंचते हैं कि ऐसी कंपनियों में अगर हमको लगता है कि हो सकता है प्रोडक्ट अच्छा है, केमिकल की डिमांड फ्यूचर में बनी रहेगी, हो सकता है एक मल्टीबैगर भी हो, तो हम थोड़ी पूंजी डाल सकते हैं, कुछ शेयर्स लेके अपने डीमेट में छोड़ सकते हैं ताकि हम नज़र बनाए रखें और उतना ही पैसा डालें, हज़ार दो हज़ार रुपये, जिससे अगर मान लीजिए कि इसमें गिरावट भी भयानक आ जाए, क्योंकि गिरावट तो आनी है, मान लीजिए कि पूरे बाज़ार में गिरावट आ जाती है तो छोटी कंपनियां सबसे पहले टूटती हैं और आधी भी हो जाती हैं, तो उस समय दुख ना हो किसी प्रकार का। तो छोटी कंपनियों में छोटा पैसा, बाकी ओवरऑल कंपनी में कोई बुराई नहीं है, इसमें कर्जा ज़्यादा है। Within the world of the fine chemicals, Yasho Industries Limited manufactures performance chemicals for industries as diverse as rubber and latex, food and flavours, perfumery, lubricants and other specialty application since 1993। तो उन्नीस सौ तिरानवे से मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, तो कंपनी बढ़िया है, पुरानी है, ऐसा भी नहीं कि अभी दो चार साल पहले शुरू हुई हो। Thank you for watching this video friends, धन्यवाद।